हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल FM Guide में। जिस तरह से आप जानते हैं कि इन दिनों VOTER ID को ADHAR CARD SE LINK कराने की एक मुहिम चलाई जा रही है पूरे देश भर में, और आपको भी किसी न किसी माध्यम से ये कॉल ज़रूर पहुंचा होगा कि आप अपने VOTER ID को ADHAR CARD से ज़रूर लिंक कराएं, वरना ये हो सकता है कि आपका VOTER ID रद्द कर दिया जाए या फिर वोटिंग लिस्ट में आपका नाम नहीं आएगा। जी हाँ, कल ही बसव कल्याण में भी अ, मिनी विधान सौधा में एक मीटिंग कंडक्ट की गई असिस्टेंट कमिश्नर की ज़ेर सरपरस्ती, जहाँ पर सीएमसी काउंसिलर्स और साथ में ब्लॉक लेवल ऑफिसर और राशन कार्ड के शॉप्स के जितने भी एजेंट्स होते हैं वो वहाँ पर मौजूद थे, जिन्हें ये इंस्ट्रक्ट किया गया और ये बताया गया कि VOTER ID को ADHAR CARD LINK कराना बेहद ज़रूरी है और ऐसा ना करने पर VOTER ID या फिर वोटर इनरोल से उनका नाम हट जाएगा। तो हम आपको ये चीज़ बेसिक सी क्लियर कर देना चाहेंगे आज कि क्या VOTER ID और ADHAR CARD को लिंक कराना ज़रूरी है या मैंडेटरी है, या फिर इससे आपका वोटर लिस्ट में नाम आएगा या नहीं आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात जो हम आपको बता दें कि दिल्ली में मेघनाथ एस नाम के एक व्यक्ति हैं जो पब्लिक पॉलिसी प्रोफेशनल हैं, जिन्हें एक कॉल आता है ब्लॉक लेवल ऑफिस से और उन्हें ये बताया जाता है कि आप अगर अपना VOTER ID ADHAR CARD से लिंक नहीं कराते हैं तो आपका VOTER ID card रद्द किया कर दिया जाएगा। और जब मेघनाथ एस ने इस चीज़ पर सवाल उठाते हुए ब्लॉक लेवल ऑफिसर से वापस सवाल किया कि ऐसा किसकी तरफ से तुम्हें ऑर्डर किया गया है, तो उस व्यक्ति की जानिब से ये कहा गया कि ऊपर से ऑर्डर आया है। इसके बाद इन सारे वाक़ये को जब मेघनाथ एस की जानिब से ट्विटर पर पोस्ट किया गया तो दिल्ली के चीफ इलेक्टोरल ऑफिस से एक कर्मचारी ने उन्हें पर्सनली कांटेक्ट किया और उन्हें ये बताया कि ये जितना भी प्रोसेस है वो एक वॉलंटरी प्रोसेस है, यानी कि आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप करते हैं या नहीं करते हैं, और ऐसा ना करने पर ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है कि आपका VOTER ID card एक साल के अंदर रद्द कर दिया जाएगा। तो इसमें एक पॉइंट आपको यहाँ पर क्लियर कर दिया गया होगा कि कि इलेक्शन काउंसिल की तरफ से ऐसा कोई भी स्टेटमेंट पास नहीं किया गया है, जबकि ये जो सारी मुहिम है उसका आगाज़ एक अगस्त से हो चुका है पूरे देश भर में। और पिछले दस, एक अगस्त से लेकर दस अगस्त तक ये देखा गया कि ढाई करोड़ से भी ज़्यादा लोगों ने वॉलंटरीली अपने VOTER ID को ADHAR CARD से लिंक करा दिया गया है। अब ये जैसे ही गवर्नमेंट की तरफ से ये बात लाई गई थी तो अपोजिशन की तरफ से एक बवाल खड़ा कर दिया गया था और कई सारे पॉइंट्स पक्ष पर उठने लगे थे कि क्यों ये प्रोसेस को मैंडेटरी कर दिया गया है और इससे लोगों के जो फंडामेंटल राइट है प्राइवेसी का वो यहाँ पर ब्रीच हो सकता है। तो इस पर पक्ष ने जवाब देते हुए कहा था कि कई सारे लोग फेक VOTER ID बना रहे हैं जिसकी वजह से इफ़ेक्ट हो रहा है इलेक्शन के जितना भी प्रोसेस है उसको। इसकी वजह से अगर VOTER ID को ADHAR CARD से लिंक कर दिया जाए तो वो जो फेक VOTER ID cards हैं उन्हें हटाया जा सकता है और उन पर एक्शन लिया जा सकता है। हालांकि दूसरी तरफ अगर हम देखें तो हिंदुस्तान में एक रिपोर्ट ये बताती है कि पाँच लाख से ज़ायद वोटर ADHAR CARD जो है रद्द कर दिए गए हैं फेक होने की वजह से। तो आप सोच सकते हैं कि ये चीज़ कहना बिल्कुल ही मुनासिब नहीं होगा कि VOTER ID card और ADHAR CARD को लिंक करने से फेक VOTER ID अलग हो सकते हैं। हालांकि ये बात बिल्कुल ही गलत है। मानसी वर्मा एक लॉयर हैं जो इस बात का खुलासा करते हुए उन्होंने बताया कि जितनी भी चीज़ें हैं वो एक्चुअल में कन्फ्यूजन क्रिएट कर रही हैं गवर्नमेंट और पब्लिक के बीच में, क्योंकि अभी तक यूनियन गवर्नमेंट की तरफ से पार्लियामेंट में ये बात कही गई थी कि ये प्रोसेस पूरा जो है वॉलंटरी होगा और ये मैंडेटरी नहीं होगा, जबकि दूसरी तरफ कई सारे इलेक्टोरल ऑफिसर्स हैं जिनकी तरफ से इस प्रोसेस को मैंडेटरी बताया जा रहा है और साथ में ये भी बात कही जा रही है कि अगर वो ये प्रोसेस को नहीं करते हैं तो उनका VOTER ID रद्द कर दिया जाएगा। तो ये जो बीच का कन्फ्यूजन है गवर्नमेंट और अवाम के बीच का, इस कन्फ्यूजन की वजह से कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को फ़ायदा हो रहा है और लोग अपना VOTER ID card ADHAR CARD से लिंक करा रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ मुझे ये बात समझ नहीं आ रही है कि जहां पर असिस्टेंट कमिश्नर एक मीटिंग कंडक्ट की तो उन्हें उन्होंने इस बात को वाज़ा किया कि ये प्रोसेस मैंडेटरी है। तो अब असिस्टेंट कमिश्नर से सवाल करना बनता है कि क्या जो अमेंडमेंट्स हैं इलेक्टोरल इलेक्शन कमीशन की तरफ से आ, क्या उन चीज़ों में किसी किस्म का अमेंडमेंट किया गया है या फिर इन चीज़ों को कहीं भी मैंडेटरी बताया गया है? तो एक बार आप ये सवाल ज़रूर करें। और अगर कोई ब्लॉक लेवल ऑफिसर्स भी आपसे ये बात कहते हैं कि आपको अपना VOTER ID ADHAR CARD से लिंक करना है, तो उन्हें भी ये सवाल ज़रूर कीजिएगा कि ये मैंडेटरी क्यों है, तभी आपको इन तमाम चीज़ों का खुलासा हो पाएगा। और वहीं दूसरी तरफ पूरे देश भर में कई सारे लोग वॉलंटरीली इस प्रोसेस को कर भी रहे हैं, मगर जो कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहा है कहीं ना कहीं ये चिंता का विषय है। तो अब सीधा सवाल गवर्नमेंट से और जितने भी ऑफिशियल अथॉरिटीज़ हैं उन पर यह बनता है कि क्या ये प्रोसेस मैंडेटरी है या फिर नहीं है, और अगर मैंडेटरी है तो क्यों है और इसके फ़ायदे क्या-क्या हैं और इसके फ़ायदे कितने जनता तक पहुंचाए जा सकते हैं। ऐसी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे चैनल FM Guide के साथ।